नवरात्र पर्व की विदाई के साथ ही दशहरा में रावण दहन की तैयारी की जाती है, जिसके चलते durg के कुथरेल गांव में वर्षों से सर्वाधिक रावण पुतले का निर्माण किया जाता रहा है, जिसकी डिमांड durg, bhilai, रिसाली सहित chattisgarh के विभिन्न जगहों से समितियों द्वारा की जाती है। दशहरा पर्व को लेकर chattisgarh का चर्चित गांव कुथरेल, जो कि durg से मात्र 12 किलोमीटर की दूरी पर है। इस गांव की खासियत ये है कि इस गांव में दशहरा के लिए सबसे ज्यादा रावण बनाए जाते हैं। आपको बताना चाहेंगे कि इस गांव में पिछले 50 सालों से रावण का पुतला बनाया जाता रहा है और यहां के पुतले पूरे जिले भर में भेजे भी जाते हैं। सबसे ज्यादा पुतले bhilai शहर के होते हैं। जैसा कि कलाकारों ने बताया कि इस बार 26 रावण के पुतले बनाए जा रहे हैं। कुथरेल के सबसे पुराने कलाकार डॉक्टर जितेंद्र कुमार साहू को पिता से विरासत में मिली इस कला को निरंतर जारी रखते हुए पुतला निर्माण वो कर रहे हैं। इस काम में पूरा परिवार उनका साथ देता है। आपको यही बताना चाहेंगे कि अभी तक सबसे बड़ा 70 फीट का रावण पुतले का निर्माण ये कर चुके हैं और आज ग्राम कुथरेल सर्वाधिक रावण निर्माण के लिए चर्चित भी हो गया है। इसके चलते इस गांव के रावण के पुतलों की मांग बढ़ रही है। इस संबंध में साहू परिवार के लोगों ने प्रतिक्रिया दी।
पुतला बनाए के चालू हुई से ते शुरुआत यहीं से हुई से हमारे घर से शुरुआत।
जी। जी जी।
उसके बाद वो उनके मतलब ये हो गए, डेथ हो गए, फिर बच्चा मन बनाए चालू करे, जितेंद्र कुमार और अंचल दोनों लड़का हरे मोर, दोनों भाई वो मन चालू करे हैं।
जी। हम्म। हाँ। हाँ हाँ हाँ। कहाँ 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 बर पुतला बनथे यहाँ?
रायपुर में जाते पुतला, अहिवारा में, उतई में और durg में, bhilai में।
हम्म हम्म। हम्म। कतेक कतेक दिन से चालू करथे पुतला बनाए के काम ला?
तीन माह से चालू थी पुतला बनाए के, तीन माह से।
हाँ। हाँ।
अब लास्ट हो गए बनाना।
हाँ हाँ। कतेक कतेक पुतला बन जाथे?
कम से कम चौबीस पच्चीस बन जाते हैं साल के।
हाँ। हाँ।
हाँ, और सब बाहर जाते।
सब मन।
बाहर से भी अब आप मन तो देखे छो कर काम करत हो मन, वो मन भी बहुत दिन हो गए काम करत और ये मन भी आते काम करे बर।
हाँ हाँ। हम्म। हाँ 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 हाँ। तो पूरा पूरा पुत में मुंडी वगैरह लगा के खड़े करके देथो।
बहुत मतलब काम कर। हाँ। हम्म हम्म पूरा।
जैसे कुछ समितियों के द्वारा कुछ डिमांड भी रहती होगी तो उसको भी बनाते होगे कि ऐसा बनाना वैसा बनाना, कोई रूप वगैरह
समिति के ऑर्डर के हिसाब से है।
हाँ,
क्या बोलो ना थोड़ा सा उसको बताओ क्या है।
थोड़ा ऑर्डर मिल से बनाते पुतला ला।
कतेक बड़े साइज के पुतला बनथे?
दस फीट, बीस, पच्चीस, चालीस, पैंतालीस, तीस, ऐसे जैसे जैसे ऑर्डर मिलते ना बनाए के वैसे वैसे बनाते।
हाँ। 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 अभी सबसे बड़े पुतला इस साल कतेक फीट के बने हैं?
अभी दस फीट, पंद्रह, बीस, पच्चीस, चालीस, पैंतालीस फीट तक के बने हैं।
हाँ।
यहाँ मेरे दादा के टाइम से पुतला का निर्माण किया जा रहा है। पहले दादाजी बनाते थे और उसके बेटे बना रहे हैं। और आसपास durg, bhilai, रायपुर जितने भी शहर हैं और वहाँ बनाए जाते हैं।
सत्तर फीट, पचास फीट, पैंतालीस फीट अलग अलग जगहों पे। और जो पुतले का निर्माण काम चलता है वो सिटी में चलता है, रिसाली में।
हम्म।
और जो मुंडी उंडी का काम चलता है यहीं बनाते हैं।
कितने लोग शामिल रहते हैं इसको बनाने में?
इसको बनाने के लिए पंद्रह से बीस वर्कर लगे रहते हैं पिछले एक महीने से, एक से डेढ़ महीना लग जाता है बनाते बनाते।
हम्म।
तो आप भी बना
मैं हेल्प करता हूँ थोड़ी बहुत।
क्या कर रहे हो आप अभी?
मैं अभी जो है मुंडी उंडी का जो सेट रखते हैं, कैसे किस टाइप का सीक्वेंस उसको जमाते हैं, वो सब काम अपना रहता है।
क्या कर रहे हो? पढ़ाई कर रहे हो?
अभी पढ़ाई कर रहा हूँ मैं। अलग अलग जगहों में समितियाँ और अपने अपने हिसाब से कि मुझे पच्चीस फीट का, तीस फीट का ऐसे पुतला निर्माण मतलब चाहिए चाहिए ऐसे करके उस हिसाब से ऑर्डर लेके बनाते हैं। कि आसपास की जगहों में जहाँ ज़्यादा बाँस की मात्रा पाई जाती है वहाँ से काट वाट के वहाँ से ला के उसको बनाया जाता है।
ग्रैंड ACN news के लिए durg से नसीम फारूकी की report.